हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। मैं station master K R Saini KR EDUCATION पे आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, अपनी जो डाउट क्लियर की जो सीरीज चल रही है, आज अपन उसमें आगे बढ़ते हुए आज फिर से मैंने आपके कुछ कॉमन डाउट्स यहाँ पे उठाए, जिन पे जो है अपन वन बाय वन डिटेल से चर्चा करेंगे। तो साथ ही दोस्तों, जो भी लोग चैनल पे नए हैं वो चैनल को subscribe जरूर कर ले और यहाँ पे जो है आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर ले, जिसका एक लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे बहुत सारे सिलेक्टेड station master है, तो वहाँ पे हर टॉपिक्स पे डिटेल से चर्चा होती है, तो आप जो है टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लिए। तो सबसे पहले देखते हैं अपन आपके डाउट नंबर फर्स्ट कि station master और आरआरबी जेई दोनों में से कौन सी job अच्छी है। तो देखिए, यहाँ पे job जो है दोनों ही शानदार है, दोनों ही बहुत बढ़िया है और दोनों का जो है ग्रेड पे बयालीस सौ है और दोनों ही लेवल सिक्स की पोस्ट है दोस्तों। तो यहाँ पे जो है सैलरी होने वाली है दोनों की लगभग बराबर रहने वाली है। बाकी जो है जैसे कि Overtime वगैरह करेगा तो station master की ज़्यादा हो जाएगी और यहाँ पे जो है आपके जेई जो होता है आपके पीवी वगैरह का है या टीआरडी का है, तो ये जो है टीए वगैरह पे भी जाते रहते हैं, तो इनका यहाँ पे टीए भी काफ़ी बन जाता है और station master में भी यहाँ पे टीए पे जाता है। तो इनकी जो सैलरी है लगभग यहाँ पे बराबर ही बनेगी। इसके बाद में बात करते हैं अपन JOB PROFILE की। तो JOB PROFILE आप station master का आप सभी को पता ही है कि यहाँ पे जो है इनकी ड्यूटी रोस्टर में चलती है। इंचार्ज जो होता है एसएस होता है, पहला प्रमोशन जो होता है छियालीस सौ जी पी इनको मिलता है और एसएस बन जाते हैं। और जब तक जो है ये आपके रोस्टर वगैरह में ड्यूटी करते रहेंगे और एसएस भी बनेंगे तो जंक्शन वगैरह पे इनकी भी नाइट ड्यूटी वगैरह चलती रहती है। तो ओवरऑल जो है यहाँ पे आपको रोस्टर में ड्यूटी करनी होगी, नाइट ड्यूटी करनी होगी, इवनिंग की डे सारी को ड्यूटी आपको यहाँ पे करनी होगी। इसी प्रकार आपके जो है जेई की भी ऐसी ड्यूटियाँ लगती है। अगर आप इलेक्ट्रिक में हो तो आपके जैसे कि गाड़ियाँ वॉशिंग लाइन वगैरह में जाती है तो वहाँ पे इलेक्ट्रिक का जो जेई होता है उसकी भी यहाँ पे शिफ्टों में ड्यूटी होती है। चाहे कैरिज एंड वैगन स्टाफ का हो तो भी आपकी जो है यहाँ पे नाइट ड्यूटी वगैरह होती है। तो बात करते हैं डाउट नंबर सेकंड की कि Overtime पर भी इनकम Tax लगता है क्या? तो जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे जो है आपका Overtime पे भी जो है इनकम Tax लगेगा। Overtime की जो राशि होती है वो आपको बिना इनकम Tax के नहीं मिलती है, बिना इनकम Tax की कटौती हुई ना आपको नहीं मिलती है। तो यहाँ पे कंप्लीट आपका कंप्लीट जो भी Overtime होगा उस पर आपका इनकम Tax लगेगा। और जो यहाँ पे टीए होता है ट्रेवलिंग अलाउंस, जो कि आपको यात्रा भत्ता दिया जाता है, जैसे कि बयालीस सौ ग्रेड या इससे अधिक वालों को जो है अपने हेडक्वार्टर से आठ किलोमीटर दूर ड्यूटी करने पर आपको आठ सौ रुपये पर डे का मिलेगा। ये इस पर जो है आपको इनकम Tax नहीं लगता है, ये इनकम Tax से फ्री होता है। इसके बाद में जैसे कि बयालीस सौ ग्रेड से अगर कोई नीचे है तो उसको जो है यहाँ पे पाँच सौ रुपये पर डे मिलेंगे अगर हेडक्वार्टर से आठ किलोमीटर दूर ड्यूटी करने जा रहा तो। तो इस प्रकार जो है आपको टीए पे इनकम Tax नहीं लगेगा और बाकी किलोमीटर जो इस train मैनेजर को मिलते हैं उनमें कुछ किलोमीटर पे यहाँ पे छूट होती है, बाकी पे इनकम Tax आपको भरना होता है। इसके बाद बात करते हैं SCCT यानी सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की job कहाँ सही रहती है, स्टेशन पर या डिवीजन पर। तो देखो यहाँ पे दो चीज़ निकल के आती है कि मान लो डिवीजन पे तो सभी का घर होना पॉसिबल नहीं है कि सबका घर जो है डिवीजन पे हो, डिवीजन railway हेडक्वार्टर पे। बाकी आपका जो घर है किसी ऐसे जंक्शन स्टेशन के आसपास ज़रूर हो सकता है जहाँ से जो है आप अपने अप डाउन कर सकते हो। तो आप जो है अगर घर से नौकरी करना चाहते हो तो आपके लिए best है यहाँ पे स्टेशन पे आप पोस्टिंग ले लेना, डिवीजन पे पोस्टिंग मत लेना। दूसरी अगर बात करें अपन छुट्टियों की, तो यहाँ पे फिर जो है आपको डिवीजन में लेना चाहिए, क्योंकि डिवीजन पे जो है आपको यहाँ पे 5 डे वीक ही रहता है, यानी आपको जो है 5 दिन की ड्यूटी करनी है, 2 दिन आपका ऑफ रहेगा सैटरडे संडे। जबकि स्टेशन पर जो है आपका 6 डे वर्किंग रहेगी, आपको 6 दिन काम करना है और संडे को आपको यहाँ पर ऑफ रहेगा। सभी त्योहारों की छुट्टी यहाँ भी मिलेगी, सभी त्योहारों की छुट्टी यहाँ भी मिलेगी। तो अगर आपको लीव वगैरह ज़्यादा लेनी है तो आप डिवीजन पे पोस्टिंग ले सकते हैं। बात करते हैं वर्कलोड की, तो देखो स्टेशन पे जो काम होता है वो आपके स्टेशन की सभी लोगों की पे वगैरह बनाना, जो कि आपके कंप्यूटर वगैरह सारा कुछ आजकल ऑनलाइन हो जाता है, तो उसमें कोई बड़ी मशक्क़त वाली बात नहीं है। और यहाँ पे जो एसएस के जो भी काम होते हैं वो आपको देखने होते हैं, Quarter वगैरह की है, किसको अलॉट करना है, क्या करना है, सारा कुछ यहाँ पे आपको ही देखना होता है। ड्यूटी रोस्टर वगैरह भी आपको ही बनानी होती है। बाकी डिवीजन पे जो है, डिवीजन पे वर्कलोड मेरे हिसाब से जो है ज़्यादा रहता है स्टेशन की बजाय, क्योंकि स्टेशन पे तो आपको एक लिमिट है कि आपको जो है 100 लोगों का या 50 लोगों का ही काम आपको देखना है। बाकी डिवीजन पे जो है आपको बहुत सारे लोगों का काम देखना होगा। आपको जैसे कि उस डिवीजन के सभी स्टेशन मास्टरों को जो है आपको डीलिंग क्लर्क बना दिया जाएगा, और वहाँ पे स्टेशन मास्टर से रिलेटेड कोई भी पे स्लिप में अगर विसंगति पाई जाती है या कोई भी प्रॉब्लम होती है पे से रिलेटेड तो आपको ही देखना होता है। या फिर जो आपको ग्रुप डी के जैसे किसी गैंग मैनों का आपको वो बना दिया जाएगा डीलिंग क्लर्क वगैरह, या एच आर एम का डीलिंग क्लर्क वगैरह बना दिया जाता है। तो वहाँ पे जो है डिवीजन पे यहाँ पे वर्कलोड ज़्यादा होता है। तो आप सभी जो है वर्कलोड अगर कम चाहिए तो आपको स्टेशन पे इसकी पोस्टिंग लेनी चाहिए। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं 4 साल के बाद में medical में unfit होने पर कौन सी पोस्ट मिलेगी। तो देखो वैसे तो railway के अंदर आपके medical unfit होना बहुत ही न के बराबर है, यानी मेडिकली डिकेटराइज होना यहाँ पे बहुत मुश्किल है, किसी को जल्दी से यहाँ पे medical डिकेटराइज नहीं करते हैं। दूसरी बात, कई लोग ऐसे बोलते हैं कि सर 4 साल बाद में हमारे चश्मा लग जाएगा तो क्या हमें जो है नौकरी से निकाल दिया जाएगा। आपको नौकरी से कोई नहीं निकाल सकता। एक बार अगर आपने railway ज्वाइन कर लिया तो आपको जो अगर कोई गलती नहीं करते हो तो आपको railway से नहीं निकाला जाएगा। और हालांकि आपके अगर चश्मा लग भी जाता है फिर भी आपको जो है डिकेटराइज नहीं किया जाएगा। आपकी जैसे कि अब आपने देखा भी होगा कई सारे loco पायलट वगैरह या गुड्स गार्ड वगैरह यहाँ पे चश्मा लगाते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इनिशियल जो है आपके दिक्कत आती है कि जब आपका ए टू medical स्टैंडर्ड हुआ था तब ये अलाउ नहीं था। बाकी बाद में अगर आपकी आंखें कमज़ोर हो जाती है तो आप जो है यहाँ पे चश्मा वगैरह लगा सकते हो। और मेडिकली unfit करना यहाँ पे न के बराबर लोग यहाँ पे मेडिकली unfit होते हैं, क्योंकि दोस्तों जैसे कि ऐसे तो कोई बहुत सारे लोग यहाँ पे medical unfit होकर जैसे गुड्स गार्ड से निकल जाएंगे, वो 30% का लाभ लेके यहाँ पे बुकिंग में आ जाएंगे या कॉमर्शियल में चले जाएंगे, तो इससे जो है फिर train मैनेजर की job कौन करेगा। तो यहाँ पे मेडिकली, मेडिकली डिकेटराइज न के बराबर करते हैं। बहुत ही ज़्यादा किसी के पैरालिसिस वगैरह आता है या बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है तो जो है यहाँ पे medical unfit करते हैं। बाकी ऐसे आपके आई वगैरह थोड़ी वीक हो जाती है या और कुछ हल्की मुल्की प्रॉब्लम होती है, इसकी वजह से आपके डिकेटराइज नहीं किया जाएगा। और जैसे कि मैंने कुछ लोगों को देखा है तो डिकेटराइज उनको जो किया गया था तो उसमें जो जिनकी हार्ट की बाईपास सर्जरी हुई हो या ऐसी कोई गंभीर बीमारी हो कि वो जो है ड्यूटी करने में असमर्थ हो, तब जाके आपको medical डिकेटराइज किया जाएगा। और उस अगर आपको medical डिकेटराइज किया जाता है तो फिर आपको जो पोस्ट मिलेगी दोस्तों वो आप जिस लेवल में हो, मान लो कि आप लेवल सिक्स में हो, बयालीस सौ ग्रेड में हो और आप कॉमर्शियल में आते हो तो आपको जो है डायरेक्ट बयालीस सौ यहाँ पे मिलेगा, बयालीस सौ की ही पोस्ट मिलेगी। और अगर आप छियालीस सौ में हो तो आप किसी भी फील्ड में आते हो, जैसे कि मान लो आप टी टी बना देते हो, यहाँ पे डायरेक्ट आप सी टी आई बनोगे। मान लो कि आप किसी स्टेशन पे एस एस हो और आप जो है एस एस की ड्यूटी करने में असमर्थ हो, medical डिकेटर जो कि आपको जो सी टी आई बना दिया गया, कहीं सी टी आई बने हुए भी हैं ऐसे, तो उनको जो है डायरेक्ट यहाँ पे छियालीस सौ ग्रेड में सी टी आई बना दिया जाएगा, उनको टी टी वगैरह या senior C C T C वगैरह नहीं बनाया जाएगा। तो इस प्रकार जो है आपको पोस्ट मिलती है, जिस लेवल में होते हो वही सेम लेवल की पोस्ट आपको यहाँ पे मिलती है। यहाँ पर डाउट नंबर फाइव कि सीनियर सी सी टी सी जो होता है उससे सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट बन सकते हैं क्या? तो बिल्कुल नहीं बन सकते दोस्तों, आप डिपार्टमेंटल एग्जाम से तो नहीं बन सकते, क्योंकि आप सभी जानते हो कि यहाँ पे जो है इन दोनों का लेवल जो होता है लेवल फाइव की पोस्ट है, सेम लेवल की है और कोई भी एग्जाम देके जो है आप सेम लेवल, सेम लेवल में नहीं जा सकते। तो इसके लिए जो है अगर आपको ऐसी ये सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट बनना है तो आपको फिर से वही एन टी पी सी का एग्ज़ाम देना होगा और उसी के थ्रू जो है आप यहाँ पे सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट बन सकते हो। ऐसे सीनियर सी सी टी सी से आप सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट नहीं बन सकते हो। इसके बाद में अपन देखते हैं आपके डाउट नंबर सेकंड कि सीनियर सी सी टी सी की सबसे बेस्ट जॉब कौन सी है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सीनियर सी सी टी सी में एक जॉब ऐसी है जिसकी ड्यूटी ओनली छः घंटे की होती है और वो जो ड्यूटी होती है वो भी दिन दिन के अंदर ही होती है। आप जान के हैरान हो जाओगे, यहाँ पे इतनी बढ़िया जॉब जो है आपके सीनियर सी सी टी सी में, और वो है दोस्तों रिजर्वेशन की। रिजर्वेशन काउंटर की जो जॉब है वो छः घंटे की होती है और ये जो ड्यूटी होती है ये डेढ़ डे के अंदर होती है, यानी कि इसकी दो शिफ्ट लगती है छः छः घंटे की, जो कि आपके रहेगी एक तो सुबह आठ से चौदह बजे तक की और दूसरी जो रहेगी चौदह से बीस बजे तक की। यानी बीस बजे जो है आपका रिजर्वेशन काउंटर बंद हो जाएगा और आठ बजे ओपन होगा। ये सारे कुछ आपकी शिफ्टें वगैरह चलेगी। हालांकि जैसे कई बड़े मेट्रो स्टेशन होते हैं दिल्ली वगैरह, कुछ स्टेशन जो कि पूरी इंडिया की अगर बात करूँ तो कुछ एक स्टेशन ही है जहाँ पे नाइट में रिजर्वेशन काउंटर ओपन होते हैं। बाकी आपके जनरली सभी जंक्शन स्टेशनों पे जयपुर, अजमेर, इन सब में जो है आपके ये जो रिजर्वेशन होता है वो होता है सुबह आठ से बीस बजे, यानी आपके जो है यहाँ पे सोलह घंटे आपकी ये ड्यूटी रहेगी। स्टेशन होती है वहाँ पे आपकी टोटल जो ड्यूटी होती है छः छः घंटे की, यानी दो शिफ्ट चलती है तो टोटल बारह घंटे की यहाँ पे ड्यूटी होती है। तो ये इतनी शानदार जॉब है दोस्तों, इसमें आप जो है पढ़ाई भी कर सकते हो और सारा कुछ यहाँ पे आपको बहुत अच्छा टाइम मिल जाता है। छः घंटे के बाद में आपको यहाँ अट्ठारह घंटे जो है एकदम फ्री हो, सारा कुछ काम आपको एकदम कर सकते हो। इसके बाद में यहाँ पे जो है आपके रिजर्वेशन के अंदर जो इमेज बनती है वो बहुत शानदार बनती है, बहुत अच्छे अच्छे लोगों से आपका कॉन्टैक्ट होता है और बहुत शानदार जॉब है, सिटिंग जॉब है, आपको कहीं भी ट्रेवलिंग वगैरह नहीं करना है दोस्तों। तो ये जो जॉब है सीनियर सी सी टी की सबसे बेस्ट जॉब है। अब इसमें जो है किसी को टीटी की जॉब अगर पसंद आती है या आपको पार्सल की जॉब पसंद आती है तो इनको जो है मैं रिजर्वेशन के बाद में रखूँगा, सबसे टॉप प्रायोरिटी में मैं रखूँगा रिजर्वेशन को। उसके बाद में अगर दो नंबर की मैं बात करूँ तो दो नंबर पे मैं रखूँगा पार्सल को।
तीन नंबर पे आप जो है बुकिंग वगैरह को रख सकते हो, चार नंबर पे जो है आप गुड्स को रख सकते हो और पाँच नंबर पे रखोगे आप टीसी को। तो इस प्रकार आपका हो सकता है आपका नज़रिया अलग हो देखने का, लेकिन मेरे हिसाब से जो यहाँ पे रिजर्वेशन की job सबसे शानदार है। छः घंटे की आपकी ड्यूटी है, दिन दिन की ड्यूटी है, कोई नाइट ड्यूटी यहाँ पे नहीं लगती है। इसके बाद में बात करते हैं कंट्रोल की job परमानेंट होती है या दो तीन साल के लिए। तो देखो जैसे कि मैंने इसमें railway में डिपार्टमेंट एग्जाम से जाते हैं अपन, तो काफ़ी सारी पोस्ट जैसे कि विजिलेंस वगैरह हो गई या इंस्ट्रक्टर वगैरह हो गई, तो उनकी तीस से तीन से पाँच साल की यहाँ पे job होती है, फिर से जो है वापस तीन से पाँच साल बाद में अपनी job पे आ जाते हैं। तो यहाँ पे कंट्रोल के लिए एक भाई ने पूछा है कि सर कंट्रोल में भी ऐसा होता है। तो देखो दोस्तों यहाँ पे कंट्रोल में ऐसा नहीं होता है। कंट्रोलर में आप जाओगे तो परमानेंट जाओगे आप, वहाँ से जैसे कि एग्ज़ाम दे के आप कंट्रोलर बन गए तो आप जो है वो परमानेंट रहोगे, रिटायरमेंट तक जो है कंट्रोल में ही रहोगे। और अब फ़ायदा क्या है कंट्रोल में जाने का, तो यहाँ पे जो छियालीस सौ ग्रेड होता है ना दोस्तों, जो आपको station master को यहाँ पे दस साल में मिल जाता है लगभग, यहाँ पे आपके कंट्रोल में ये तीन से चार साल में आपको यहाँ पे छियालीस सौ मिल जाता है। तो ये देखो छियालीस सौ ग्रेड जो होता है आपको बहुत शानदार यहाँ पे बहुत जल्दी मिल जाता है। तो साथ ही एवं जो बनते हैं उसमें भी जो इनके पास में अपॉर्चुनिटी ज़्यादा होती है, तो controller से जो है एवं बनने में थोड़ी आसानी रहती है बजाय station master के या train मैनेजर के। तो इस प्रकार जो है controller की जो job है आपकी परमानेंट रहेगी, इसको जो है हटा नहीं सकते कि दो तीन साल बाद में आपको हटा देंगे। इसके बाद बात करते हैं सुरक्षा की दृष्टि से रोड साइड स्टेशन कैसा है। तो देखो सुरक्षा की दृष्टि से अब कई भाई, जैसे कि मैंने एक रोड साइड स्टेशन का मैं जो मैंने वीडियो बना रखा था तो वो मैंने डाला था, तो कुछ दोस्त बोल रहे सर ये जो है सुनसान जगह है, तो यहाँ पे जो है सुरक्षा की क्या गारंटी है। तो देखो मैंने तो कभी सुना नहीं कि किसी स्टेशन पे ऐसा कुछ घटना हुई है। हालांकि नाइट वगैरह में जो है आपके आरपीएफ वगैरह जो है गश्त वगैरह करती रहती है, कभी भी इंस्पेक्शन करती है, कभी भी चली जाती है औचक निरीक्षण करने कि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है नहीं चल रहा है। तो यहाँ पे और साथ ही जो है गाँव के लोग भी बहुत कोऑपरेटिव होते हैं, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे किसी station master को आज तक कोई दिक्कत नहीं आई, चाहे कितना भी रोड साइड स्टेशन हो, कितना ही बाहर का स्टेशन हो। और आपके साथ जो है पॉइंट्समैन तो रहेगा ही रहेगा, मतलब दो तीन लोग तो जो है आप एनी टाइम स्टेशन में रहोगे, और ट्रेनें आती जाती रहती है तो पैसेंजर वगैरह भी आते जाते रहते हैं रोड साइड स्टेशनों पे भी, तो वहाँ पे जो है डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। इस प्रकार आप जो है सुरक्षा की दृष्टि से एकदम बढ़िया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसके बाद हम बात करते हैं डाउट नंबर नाइन की, कि जो है टीसीएम और जूनियर टीएनसी में कौन सी job best है। तो देखो यहाँ पे टीसीएम जो होता है आपके टेली टेली कम्युनिकेशन की job है दोस्तों, और अभी railway के अंदर जो है सबसे शानदार job है टेली कम्युनिकेशन की। जैसे कि यहाँ पे आप सभी को पता है आजकल संचार के साधन तो आपके मोबाइल वगैरह बहुत सारे ऑप्शन हो गए। अगर आप किसी गेटमैन के जो है फ़ोन वगैरह ख़राब हो जाता है तो एक तरह से आप इन्फॉर्म वगैरह कर सकते हो, हालांकि ये अलाउ नहीं है, लेकिन आप जो है एक बार इन्फॉर्म कर सकते हो। तो संचार के जो साधन है आजकल काफ़ी बढ़ गए हैं। पहले जैसे कि पहले काफ़ी दिक्कत आती थी कि किसी से बात नहीं हो रही गेटमैन से, फ़ोन जब डिस्कनेक्ट हो जाता था तो बात कैसे करेगी, गाड़ी है आप गेट बंद कर लो, फिर क्वेश्चन वगैरह देना होता है, तो क्वेश्चन वगैरह तो अभी भी देते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन थोड़ा जो है और भी माध्यम यहाँ पे संचार के बढ़ गए हैं, तो इसलिए जो है इस job को जो है थोड़ा रिलैक्स मिला है। यहाँ पे जो है फेलियर वगैरह इतने इसके नहीं होते हैं, काफ़ी अच्छी टेक्नोलॉजी वगैरह इसमें आ गई है और गेटों के फ़ोन वगैरह काफ़ी मॉडर्न आ गए हैं, तो यहाँ पे इसमें बहुत कम फेलियर होता है।
और इन दोनों की अगर job की मैं बात करूँ तो यहाँ पे जो TCM की जो job होती है ये शानदार है दोस्तों। इसको जो अगर आपको दोनों में से ऑप्शन मिल रहा है तो आप TCM यहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं। और यहाँ पे जूनियर जो TNC होता है इसकी भी बहुत शानदार है और इसमें भी कोई इतना कोई खास काम नहीं होता है। जैसे कि train के train कलर का एक काम है, आपको जो train के डिब्बे जो वगैरह उनके नंबर वगैरह नोट करना है, कंट्रोल को ड्राइवर गार्ड और इंजन के नंबर वगैरह बताना है। साथ ही जो अगर आप जंक्शन स्टेशन में आपकी पोस्टिंग है तो वहाँ पे जो है station master को एक प्रोग्राम देना है कि ये जो कोच आपके फिट है, मतलब एक तरह से कोचों की सारी कुछ इनके पास रहेगी, कौन सा कोच फिट है, कौन सा कोच सिक है, किस कोच में क्या दिक्कत है, उसका फिट कब तक आ जाएगा, सारा कुछ कोचों का जो है मामला इनके पास रहेगा। एक तरह से train के कलर के, train के डिब्बों का सारे नंबर वगैरह इनके पास लिखे होते हैं, जो भी आपके स्टेशन पर ट्रेनें आने वा-, जाने वाली है। इसके बाद में बात करते हैं TT और TM duty के दौरान पढ़ सकते हैं क्या। एक भाई बोल रहा था सर कि TT बनने के बाद हम जो है ना ऑन ड्यूटी पढ़ सकते हैं क्या, और एक बोल रहे थे हम train मैनेजर बनने के बाद में पीछे आराम से बैठ के आराम से पढ़ेंगे। तो देखो ऐसा पॉसिबल नहीं है। train मैनेजर में जो होता है आपको हर स्टेशन से ऑल राइट सिग्नल मिलाना होता है और जो हर पाँच दस मिनट में जो है आपके स्टेशन आते रहते हैं, तो आपको बार बार उन-, उनसे जो है सिग्नल एक्सचेंज करने होते हैं, तो वहाँ पे जो है पढ़ना इतना आसान नहीं होता। दूसरी बात, वहाँ पे जो आप जैसे कि train मैनेजर के पीछे गुड्स के जो डिब्बे होते हैं उनमें इतना बहुत ही ज़्यादा दिक्कत आती है शुरू शुरू में, सर्दी गर्मी बरसात में, तो वहाँ पे जो है पढ़ना मेरे हिसाब से पॉसिबल नहीं है। तो और ऑन ड्यूटी पढ़ना अलाउ भी नहीं है। तो इस प्रकार जो है आप ड्यूटी के दौरान यहाँ पे नहीं पढ़ सकते। और TT के जो है TT भी यहाँ पे नहीं पढ़ सकता, क्योंकि TT के भी बहुत सारे एक्स्ट्रा काम यहाँ पे होते हैं। पैसेंजर कंप्लेन वगैरह हो गई, पैसेंजर की टिकट वगैरह आजकल HST machine को दे दिया गया है, तो उससे जो है जहाँ भी बोर्डिंग स्टेशन होगा पैसेंजरों के, तो वहाँ पे जाके उनको जो है चेक करना होगा कि वो जो है चढ़े नहीं चढ़े। अगर वो चढ़े हैं तो उनको जो है इसमें HST machine में उनकी प्रेजेंस दिखानी है, और नहीं चढ़े तो उनको एब्सेंस दिखाना है। तो इस प्रकार जो है आजकल बहुत सारे काम हो गए दोनों के, तो ऑन ड्यूटी जो है यहाँ पे पढ़ना अलाउ भी नहीं है और आप पढ़ भी नहीं सकते। तो ये जो है I hope दोस्तों ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। तो वीडियो आपको अच्छा लगे तो चैनल को like share एंड subscribe करें। Thank you.